हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल Gents Sweater के लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप Gents Sweater के अतिरिक्त बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। बाकी के सभी प्रोजेक्ट पर भी ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 6 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, फिर से 12। तो आप इसमें बार बार 12 12 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके 6 फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 14 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद आपको जो भी फंदे बढ़ाने हैं वो आप उल्टी साइड से बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 30 फंदे, 12 दूनी 24 और उसमें 6 फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई हुई है। अब यहाँ से डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा कि पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा एडजस्टीज होता है, इसे आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी होगी। तो देखिए, 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6। तो ये देखिए 2, 4 और ये 6। स्टार्टिंग में हमने 6 फंदे उल्टे बना लिए, धागा पीछे करेंगे और 6 फंदे सीधे बनाएंगे। 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6। ये जो हमने 12 फंदे का डिजाइन बनाया, 6 उल्टे और 6 सीधे, इसी डिजाइन को बार-बार रिपीट करते जाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, 6 फंदे उल्टे, 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6। फिर धागा पीछे करेंगे और 6 फंदे सीधे बनाएंगे। 1, 2, तीन, चार, पाँच और ये छः। आपके जितने भी फंदे हों, यही बारह बारह फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए। छः उल्टे छः सीधे, छः उल्टे छः सीधे। लास्ट में आपके छः फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा बनाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। जो फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बनाए वो फंदे हम यहाँ सीधे बनाएंगे, जो इधर से सीधे बनाए वो इधर उल्टे बनेंगे। तो दूसरी सिलाई है, पहले फंदे को आप उतारिए या उल्टा बनाइए। मैं एजस्टीच को दोनों तरफ से उल्टा बुन लेती हूँ ताकि ये जो किनारी होती है ये बिल्कुल सीधी सीधी बने। एजस्टीच को उल्टा बुनने के बाद पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे, क्योंकि ये हमारे छः थे तो एजस्टीच को उल्टा बुन लिया और अब पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये हमारे यहाँ पर छः फंदे हो गए हैं। यहाँ पर आप इसे सीधा बुनना चाहो तो सीधा भी बुन सकते हो, स्लिप करना चाहो तो स्लिप भी कर सकते हो। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और छः उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इसी डिजाइन को फिर से रिपीट करेंगे, हम छः फंदे सीधे बुनेंगे। यहाँ भी सी छः ही थे, लेकिन ये एजस्टीच को हमने उल्टा बुन लिया था इसलिए पांच सीधे बनाए थे फिर। तो अब यहाँ पर छः सीधे बुने जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और छः फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा पीछे करेंगे। यही बारह बारह फंदे का डिजाइन हमें बार बार रिपीट करना है और लास्ट में हमारे जो छः फंदे बचेंगे इसमें से हम पांच फंदों को सीधा बुन लेंगे और अपने एजस्टीच को हम उल्टा बुनेंगे। तो ये देख लीजिए, पांच सीधे हो गए और ये एजस्टीच उल्टा हो गया। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब जो हमने पहली सिलाई बनाई सेम हमारी तीसरी सिलाई बनेगी। जो फंदे अब सीधी साइड से आपको उल्टे दिख रहे हैं उनको आप उल्टा बनाइए, जो सीधे दिख रहे हैं उनको सीधा बनाइए। यानी छः उल्टे छः सीधे, छः उल्टे छः सीधे, ऐसे करके हम ये तीसरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। तो मैं इस तीसरी सिलाई को बुन लेती हूँ। जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा और जो फंदे उल्टे हैं हमारे उनको उल्टा बुनते हुए।
तो ये देखिए, सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए तीसरी सिलाई को कंप्लीट कर लिया। अब आज ये इसकी चौथी सिलाई और उल्टे साइड पर। चौथी सिलाई इसकी ठीक दूसरी सिलाई के जैसे बनेगी। तो एज स्टिच को हमने उल्टा बुन लिया, फिर ये पांच फंदे सीधे, फिर छः उल्टे, फिर छः सीधे, छः उल्टे, ऐसे करते हुए हमें इसकी चौथी सिलाई को कंप्लीट करना है। यानी जो फंदे आपको सीधे दिखे उनको सीधा बनाइए, जो उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाइए। और ये हमें एक बार ही ध्यान से बुनना पड़ता है, फिर जब हम तीसरी सिलाई पर आते हैं तो फंदे हमें क्लियर नज़र आने शुरू हो जाते हैं बैक साइड से कि कौन से फंदे सीधे हैं और कौन से उल्टे हैं। तो हम इसकी जो है सीधी साइड से हमारी तीसरी सिलाई थी और उल्टी साइड से ये चौथी सिलाई है। तो मैं इसकी चौथी सिलाई को सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए चार सिलाई इसकी कंप्लीट हो गई हैं। अब पांचवी सिलाई सीधी साइड पर, पांचवी सिलाई इसकी पहली और तीसरी सिलाई के जैसे बनेगी। जो फंदे उल्टे उनको उल्टा बनाइए, जो सीधे उनको सीधा बनाइए। फिर उसके बाद छठी सिलाई उल्टी साइड पर, ये भी आपकी जो है दूसरी चौथी सिलाई के जैसे बनेगी, यानी जो सीधे उनको सीधा बनाइए, जो उल्टे उनको उल्टा बनाइए। तो मैं ये पांचवी और छठी दोनों सिलाइयाँ कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाइयाँ हमने यहाँ पर कंप्लीट कर ली हैं। जब छः सिलाइयाँ कंप्लीट हो जाएंगी तो ये आपको यहाँ पर छः लाइनें ही नज़र आएंगी। अब सातवीं सिलाई है और इसकी सीधी साइड है। सातवीं सिलाई पर हमें यहाँ पर डिजाइन बनाना है। तो ध्यान से देखिए सातवीं सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। आप स्लिप करना चाहो तो स्लिप कीजिए। धागे को पीछे करेंगे और ये जो पांच फंदे हैं इनको अब हम सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब ये जो छह फंदे हैं इसमें से ये फर्स्ट वाले तीन, इन तीन में से इन दो को छोड़ेंगे और ये जो तीसरा फंदा है इसको सिलाई पर ऐसे लेंगे, इन दो को उतारेंगे और बैक साइड से सिलाई पर ऐसे डाल देंगे। अब ये जो फंदा है इसे हम लाएंगे और इन दो फंदे के आगे डाल देंगे और अब हम इन तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे। एक, दो और ये तीन। अब ये वाले जो तीन फंदे हैं इनको हम ट्विस्ट करेंगे, तो इस फंदे को छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले जो दो सीधे हैं इनमें बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे, इस फंदे को उतारेंगे और इस हाथ की सिलाई पर डाल देंगे। इन दोनों को पीछे से लाएंगे और यहाँ बीच में कर देंगे और तीनों फंदे अब सीधे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनाया ना, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब ये जो छह सीधे हैं इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए ये वाले दो फंदे छोड़कर ये जो तीसरे नंबर का फंदा इसको ऐसे लेंगे और इन दो को उतारेंगे, इस हाथ की सिलाई पर ऐसे डाल देंगे, इसके हम पलट कर आगे कर देंगे और तीन फंदे अब हम सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब हम ये वाले फंदे ट्विस्ट करेंगे तो इस फंदे को छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले जो दो हैं बैक साइड से सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और इस हाथ की सिलाई पर डाल देंगे। इन दोनों को पीछे से लाएंगे और हम आगे कर देंगे। और ये दोनों फंदे फंदे तो ये और ये आगे जो गया है तीन हो जाते हैं हमारे ट्विस्ट किए हुए। इन तीनों को हम सीधा बुन देंगे। आपके जितने भी फंदे हों इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके छः फंदे हैं, इसमें से हम पांच फंदों को सीधा बनाएंगे और जो एडजस्ट स्टिच है इसे उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पर हमारी सातवीं सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। आठवीं सिलाई इसकी अब पूरी उल्टी बनाएंगे, इसमें हमें सीधा उल्टा नहीं देखना है। आपके जितने भी फंदे हैं आठवीं सिलाई पर सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो ये देखिए आठवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई है और अब इसकी सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएंगे। पहला फंदा तो एडजस्ट स्टिच है, इसे उतारेंगे या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी चॉइस है। धागा पीछे करेंगे और देखिए छः में से एडजस्ट स्टिच को उल्टा बना लिया तो पाँच बच गए। पाँच में से अब हम चार बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये वाले तीन फंदे हम ट्विस्ट करेंगे तो एक और ये दो फंदे छोड़कर ये जो तीसरा है इसको ऐसे सिलाई पर लेंगे, इन दो को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर पहले डाल देंगे। इसको हम ऐसे लाएंगे और पलट के आगे कर देंगे। तीन फंदे ये सीधे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए ये बीच में हमारे दो फंदे और सीधे बनाए जाएंगे, एक और ये दो। अब ये जो दो बच गए, देखिए एक ये वाला और एक ये वाला, ये वाला साथ में ले लेंगे तो इन तीनों को हमें ट्विस्ट करना है। तो इसको छोड़ देंगे और बैक साइड से नेक्स्ट वाले दो फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतार कर इस हाथ की सिलाई पर लाएंगे। इन दोनों को हम यहाँ डालेंगे और तीनों फंदों को अब सीधा बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर जो हमारे छह फंदे थे, छह में से एक यहाँ ट्विस्ट कर लिया गया है, एक आगे करना, तो चार फंदे अब हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। तो ये देखिए एक फंदा ये, एक ये और एक ये, इन तीन फंदों को अब हम ट्विस्ट करेंगे। तो दो को छोड़ेंगे, इस फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, दो को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलट कर हम आगे कर देंगे। और देखिए एक, दो और ये तीन फंदे यहाँ सीधे बनाएंगे ट्विस्ट करने के बाद। अब जो बीच में हमारे फंदे हैं ये दो हमारे सीधे बुने जाएंगे, एक और ये दो। अब देखिए ये वाला, ये वाला, दो ये हो गए, एक इधर से लेंगे। इन तीन फंदों को हमें ट्विस्ट करना है, तो इसको छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ इस हाथ की सिलाई पर डाल लेंगे। इन दो को हम अब पीछे से यहाँ बीच में कर देंगे और तीनों फंदों को सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमें सिर्फ फंदे ट्विस्ट करने हैं, इसी से हमारा ये डिजाइन बनता जा रहा है। जो भी आपके फंदे हों सेम डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में आपके पांच फंदे बच जाएंगे, इसमें से आप चार फंदों को सीधा बना दीजिए और जो एज स्टिच है इसको उल्टा बुनिए। तो यहाँ पर हमारी नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ऐसे ही धागा अपनी तरफ करना है और उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर देना है। तो ये देखिए दसवीं सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी ग्यारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। ग्यारहवीं सिलाई को ध्यान से देखिए कैसे बनाएंगे। पहले फंदे को इस तरह से उल्टा बुन लेंगे, आप स्लिप भी कर सकते हो, धागा पीछे। और अब यहाँ तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए एक फंदा ये और दो ये, इन तीनों को हम ट्विस्ट करेंगे, यानी इनको हम पलट देंगे। ये दो छोड़ के इस तीसरे वाले फंदे में ऐसे आगे से सिलाई डाल लेंगे। इन दो फंदों को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर पहले डाल देंगे। इस फंदे को अब पलट के आगे करेंगे और तीनों फंदों को सीधा बना देंगे। एक, दो और ये तीन। अब यहाँ बीच में हमारे देखिए एक, दो तीन और ये चार फंदे सीधे बनाए जाएँगे ट्विस्ट करने के बाद। अब ये फंदे दो हैं और एक इधर से लेना, इन तीनों को हमने ट्विस्ट करना है। तो इस पहले को छोड़कर बैक साइड से नेक्स्ट वाले दो में सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ आगे कर लेंगे, इन्हें पीछे से लाएँगे और यहाँ बीच में डाल देंगे और अब इन तीनों फंदों को हम सीधा बना देंगे। अब देखिएगा यहाँ पर हमें दो फंदे सीधे बुनने हैं, एक और ये दो। अब ये वाला फंदा और दो ये, इन तीनों को ट्विस्ट करेंगे तो इन दो को छोड़कर तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डाल देंगे, इन दो को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलटकर हम आगे करेंगे और तीन फंदे अब सीधे, एक, दो और ये तीन। उसके बाद हम फिर से चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये वाला और ये वाला, दो ये हो गए, एक इधर से लेंगे। तीनों को हमें ट्विस्ट करना है। तो बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इनको ऐसे उतारेंगे, इस फंदे को यहाँ डाल देंगे, इनको पीछे से लाएँगे और आगे कर देंगे और तीनों फंदों को अब हम सीधा बना देंगे। आपके जो भी फंदे हों सेम डिजाइन बनाते जाइए। लास्ट में आपके चार फंदे होंगे, इसमें से तीन को आप सीधा बना लीजिए और एज स्टिच को उल्टा बनाइए। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, बारहवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा उल्टा बुनते हुए इसे आप कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए बारहवीं सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तेरहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। तेरहवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएँगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर देखिए एक और ये दो फंदे हमारे सीधे आ गए एज स्टिच के बाद। अब ये एक फंदा और दो ये, इन तीनों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो इन दो को छोड़ के इस तीसरे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इनको उतारेंगे और बैक साइड से हम दो फंदों को सिलाई पर डाल देंगे। अब इसको हम थोड़ा सा ऐसे पलट के आगे डाल देंगे। तीनों फंदों को सीधा बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। अब बीच में देखिए आपके कितने फंदे होंगे, एक, दो तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे बीच में सीधे आ गए। अब दो फंदे तो ये और एक इधर से लेंगे, इन तीनों को हम ट्विस्ट करेंगे तो पहले को छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदों में सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे। दो फंदों को बैक साइड से ला के और बीच में कर देंगे और अब इन तीनों फंदों को हम सीधा बुनेंगे, एक और ये देखिए दो, तीन। अब देखिए ये वाला फंदा और दो ये, इन तीनों को हमें ट्विस्ट करना है तो इन दो को छोड़ देंगे। आगे की सिलाई से इसमें, इस फंदे में हम सिलाई को डाल लेंगे, दो को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। अब ये जो बच गया इसको हम पलट के आगे कर देंगे। तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक क्योंकि ये ट्विस्ट किए हुए हैं, दो और ये तीन। अब हम छह फंदे सीधे और बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इन तीन फंदों को हमें ट्विस्ट करना है तो ये देखिए इस फंदे को तो हम छोड़ देंगे, इस वाले को, और बैक साइड से दो फंदे में हम सिलाई डालेंगे, इसको उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे। अब इन दोनों को पीछे से लाएंगे और हम आगे डाल देंगे। तीनों फंदे अब हम सीधे बुन देंगे। ऐसे ही डिजाइन को बार-बार बनाते जाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, दो सीधे बनाइए और एज स्टिच को उल्टा बुन दीजिए। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की तेरहवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। चौदहवीं सिलाई है और उल्टी साइड धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए चौदहवीं सिलाई को उल्टी साइड से हमने उल्टा उल्टा बना लिया है। तो फ्रेंड्स चौदह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। अब ये जो मैंने आपको फोर्टीन रोज यानी चौदह सिलाइयाँ बुनकर दिखाई हैं, अब आप इन्हीं चौदह चौदह सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाइए तो इस तरह से बहुत ही सुंदर सा आपका डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए देखिए छः उल्टे, छः सीधे, छः उल्टे, छः सीधे और लास्ट में छः उल्टे आ जाएंगे, तो ये आपकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.